कैसे पता करें PCB ख़राब है या फिर मोटर या फिर Compressor kharab hai, जिसकी वजह से Compressor या फिर मोटर नहीं चल रहा है। चाहे आउटडोर का PCB हो, इंडोर का PCB हो, इन्वर्टर PCB हो, नॉन इन्वर्टर PCB हो, सेम तरीका होता है चेक करने का, फाइंड आउट करने का कि क्या PCB ख़राब है या फिर मोटर या फिर Compressor kharab hai. आउटडोर में जो PCB लगा होता है वो Compressor और फ़ैन मोटर को रन करवाता है। इंडोर में जो PCB लगा होता है वो ब्लोअर मोटर को और सेंसर को रन करवाता है। तो उसे कैसे आप फाइंड आउट करते हैं, बिल्कुल आसान तरीका हमारे एक दोस्त ने पूछा है, मैं इसलिए ये वीडियो, छोटा सा वीडियो, छोटी सी जानकारी मैं दे रहा हूँ कि आप बहुत ही आसान तरीका में आप सिंपल आप समझ पाएंगे कि PCB में ख़राबी है या फिर आउटपुट में ख़राबी है। आउटपुट जो भी निकल रहा है, ब्लोअर मोटर या फिर Compressor या फिर आउटडोर फैन मोटर। आसान तरीका है, सिंपल बिल्कुल। थोड़ा सा दिमाग लगाइए, खुद समझ जाएंगे। इसमें किसी को बताने की ज़रूरत नहीं है, किसी को सिखाने की ज़रूरत नहीं है, आसानी से आप समझ पाएंगे। पहले हम नॉन इन्वर्टर से शुरू करते हैं। नॉन इन्वर्टर PCB, एक PCB में बताऊंगा, सारे PCB सेम तरीका होता है चेक करने का। हाँ, लेकिन अंदर का जो आउटपुट निकल रहा है वो सेम तरीका नहीं होता है। पहले आप क्या करें कि इनपुट सप्लाई, जो PCB ऑन करने के लिए इनपुट सप्लाई दी जाती है, उसे आप पहले चेक करें कि इनपुट सप्लाई क्या 220 का करंट जो आप दे रहे हैं इनपुट सप्लाई, क्या 220 का करंट इनपुट तक जा रहा है। जैसे PCB में जब हम इनपुट देते हैं लाइन और न्यूट्रल, क्या वहाँ तक आउट इनपुट सप्लाई मिल रहा है PCB को? अगर 220 का करंट वहाँ पर मिल रहा है न्यूट्रल और लाइन पर लगाने पर, तो आप चेक करेंगे कि यहाँ PCB ऑन होना चाहिए। जब करंट मिल रहा है तो PCB जाहिर सी बात है ऑन होना चाहिए, अगर PCB सही है तो। अगर PCB ख़राब है तो इनपुट सप्लाई मिलने के बाद भी वो काम नहीं करेगा, PCB ऑन नहीं होगा। अगर PCB ऑन नहीं हो रहा है तो इंडोर में ज़्यादातर जो केस आते हैं ना सामने, जो प्रॉब्लम आते हैं, जो फॉल्ट आते हैं, उसे मैं बता दूंगा अभी कि एक्चुअल में सबसे ज़्यादा फॉल्ट क्या आते हैं। जब PCB ऑन नहीं होता है तो बिल्कुल भी करंट नहीं आता है, जबकि 220 का करंट इनपुट तक पहुंच रहा है, न्यूट्रल और फेस वहां चेक करते हैं वहां तक पहुंच रहा है, लेकिन फिर भी PCB ऑन नहीं हो रहा है। PCB ऑन होगा तभी इंडोर ऑन होगा, इंडोर के डिस्प्ले पर लाइट जाएगा और इंडोर का ब्लोअर मोटर ऑन होगा और रिले आउटपुट सप्लाई देगा। इसे समझिए कि आप अब इनपुट सप्लाई मिल रहा है, इंडोर ऑन नहीं हुआ, इनपुट इंडोर का जो PCB है ऑन नहीं हुआ, तो सबसे पहले आपको एक हाई रेप्चरिंग कैपेसिटी फ्यूज लगा होता है। आप देख सकते हैं ये हाई रेप्चरिंग कैपेसिटी फ्यूज जो कि इंडोर के पीसीबी में लगा होता है, आउटडोर के पीसीबी में भी लगा होता है। ये क्यों लगाया जाता है हाई रेप्चरिंग कैपेसिटी फ्यूज? ये इसलिए लगाया जाता है ताकि आपके, आपका जो आपका जो मशीन है, आपका जो डिवाइस है वो सेफ़ रहे। सेफ़ रहे मतलब कि अगर मानिए compressor fan motor high ampere ले रहा है या फिर कहीं मोटर में कंप्रेसर में शॉर्टिंग है तो पूरा पीसीबी महंगा आता है, पूरा पीसीबी ज न जल करके वही फ्यूज उड़ जाए, वही फ्यूज उड़ जाए जो कि बहुत कम पैसे का आता है, बहुत कम में उसका प्राइस होता है, तो उस फ्यूज वही फ्यूज उड़ जाता है। अब देखिए यहाँ पर एक चीज़ और मैं प्लस पॉइंट में बताना चाहूँगा, अगर फ्यूज उड़ जाए, भड़ाक करके उड़ जाए एक बार में, तो फिर आप समझ लीजिए कोई बड़ा फॉल्ट है एसी में, यानी कि न्यूट्रल फेस कहीं तो शॉर्ट है, या तो कंप्रेसर में या तो मोटर में कहीं तो शॉर्टिंग है। तो उससे पहले आप फाइंड आउट करें कि शॉर्टिंग कहाँ पे है, उसके बाद ही दूसरा दूसरा आप लगाएं उसमें फ्यूज, क्योंकि अगर हाई एम्पियर का आप फ्यूज लगा देते हैं तो वहाँ पर क्या होगा, पीसीबी ब्लास्ट हो सकता है, ख़राब हो सकता है पूरा पीसीबी, तो फिर आपको ज़्यादा कास्ट आपके ऊपर पड़ जाएगा, आप ज़्यादा आप महंगे में पड़ जाएंगे। तो आप जब भी आप चेक कर रहे हो तो इस तरह से चेक करिए। इंडोर जो अगर मानिए कि अब देखिए एक चीज़ और मैं बताता हूँ कि इनपुट सप्लाई मिल रही है और पीसीबी भी ऑन हो गया है, लेकिन आउटपुट सप्लाई नहीं दे रहा है, आउटपुट सप्लाई नहीं दे रहा है। अब इंडोर का पीसीबी अगर चेक करते हैं तो इंडोर का जो मोटर जहां से आउटपुट सप्लाई निकल रहा है पीसीबी का, मोटर ऑन नहीं हो रहा है, तो मोटर को अलग से आप चला लें, मोटर को चला करके देख लें, अगर मोटर चल रहा है दूसरे सप्लाई देने पर तो फिर समझ लीजिए कि पीसीबी में फॉल्ट है, पीसीबी ख़राब है, आपको रिपेयर कराने की ज़रूरत है। इंडोर का पीसीबी इस तरह से आप फाइंड आउट कर सकते हैं कि पीसीबी में ख़राबी है या फिर जो आउटपुट आप चला रहे हैं मोटर कंप्रेसर उसमें ख़राबी है। ये तो फाइनल हो गया इंडोर का पीसीबी। अब आउटडोर का पीसीबी हम बात करते हैं। अलग अलग तरह के पीसीबी आते हैं, कुछ डक्टेबल में छोटे पीसीबी होते हैं और इन्वर्टर एसी में कुछ बड़े टाइप के पीसीबी होते हैं। पीसीबी को कैसे चेक किया जाता है, उसकी सप्लाई कैसे निकलती है, जो इन्वर्टर एसी का होता है, इन्वर्टर एसी में यूवीडब्ल्यू के लिए कैसे सप्लाई निकलता है, कंप्रेसर के लिए, डीसी फ़ैन मोटर के लिए सप्लाई कैसे निकलता है, इंडोर में भी डीसी फ़ैन मोटर लगे होते हैं उसका भी सप्लाई कैसे निकलता है, कितना वोल्ट होता है। ऑलरेडी कंप्लीट मैं वीडियो बना रखा हूँ, इस वीडियो में मैं दोहराना नहीं चाहता हूँ, उस वीडियो को देखिए और सीखिए।
कि डीसी मोटर को आप डीसी जो कंप्रेसर होता है यूवीडब्ल्यू, आप उसे कैसे चेक कर सकते हैं, कितना सप्लाई देता है आउटपुट। कंप्लीट वीडियो मैं बना रखा हूँ, उस वीडियो को देखिए और एक्सप्लेन में मैं बता रखा हूँ, बहुत ही डीपली मैं बताया हूँ, वहाँ पर जा कर के सीखिए, एक ही बार देखेंगे आपको समझ में आ जाएगा। कोई भी सिस्टम हो, इन्वर्टर एसी हो, outdoor outdoor indoor, non inverter AC हो, विंडो एसी हो, रेफ्रिजरेटर हो, बहुत ही आसानी से आप समझ पाएंगे। कोई बहुत बड़ा फॉल्ट नहीं होता है, बस आपको थोड़ा सा दिमाग लगाना है कि ये समझना है पहले कि सप्लाई हमारा कहाँ से निकल रहा है, पीसीबी में जा रहा है, पीसीबी से कंप्रेसर को जा रहा है, कंप्रेसर से फैन मोटर को कैसे कैसे जा रहा है सप्लाई, ये समझना बहुत ज़रूरी है। ये समझना आसान है क्योंकि वायरिंग थोड़ा सा आप देख लेंगे ना, वायरिंग अगर आपको पता होगा तो आप समझ पाएंगे कि किस तरह से सप्लाई निकलता है। अब ये तो हो गया, ये तो अलग की बात है, प्लस पॉइंट में ये तो आप समझ लेंगे। लेकिन अब हम बात करते हैं इन्वर्टर एसी का जो आउटडोर होता है उसे आप चेक करेंगे। अब देखिए ना, कम्युनिकेशन उसमें होता है, कम्युनिकेशन कर रहा है अगर आउटडोर से इंडोर को तो फिर समझ लीजिए कि काम कर रहा है सिस्टम। अगर कम्युनिकेशन नहीं कर रहा है तो फिर कहीं तो फॉल्ट है। आउटडोर के पीसीबी में, इंडोर के पीसीबी में, दोनों में कौन सा पीसीबी ख़राब है, इसके लिए ऑलरेडी मैं वीडियो बना चुका हूँ, उस वीडियो को देखिए और सीखिए। डिस्क्रिप्शन में सारे लिंक मिल जाएंगे कि इंडोर का पीसीबी ख़राब है या फिर आउटडोर का पीसीबी ख़राब है। अगर आउटडोर के पीसीबी में सप्लाई गई है, वहाँ पर सप्लाई गई है, रिले भी ऑन हो गया है, लेकिन फिर भी कंप्रेसर और फैन मोटर नहीं चल रहा है इन्वर्टर एसी का, तो फिर आप कैसे टेस्ट करेंगे? कंप्रेसर को आप कंप्रेसर चेक करेंगे, कंप्रेसर का टर्मिनल चेक कर लीजिए। जो इन्वर्टर एसी का कंप्रेसर होता है उसके तीनों टर्मिनल पर एक बराबर रीडिंग मिलती है, तो फिर समझ लीजिए कंप्रेसर सही है। अगर एक दो पॉइंट का फ़र्क होता है तो कोई बात नहीं है, कभी-कभी एक बार टच करेंगे कुछ और बताएगा, दूसरी बार टच करेंगे कुछ और बताएगा, लेकिन जब भी बताएगा सेम बताएगा तीनों में, तो फिर समझ लीजिए compressor kharab hai. अगर बहुत ज़्यादा फ़र्क है रीडिंग में तो फिर समझ लीजिए compressor kharab hai. तो कंप्रेसर आपने चेक कर लिया। अब आउटपुट जो आईपीएम से आउटपुट निकलता है कंप्रेसर के लिए, यूवीडब्ल्यू जिसे कहते हैं, यूवीडब्ल्यू जो आउटपुट निकलता है आईपीएम से, उसका तीनों पॉइंट पर आप पीसीबी ऑन पोजीशन में होना चाहिए, ऑन पोजीशन में होना चाहिए। तो आप तीनों पर यूवीडब्ल्यू आप चेक कर लीजिए कि कितना सप्लाई मिलना चाहिए और कितना दे रहा है। तीनों पॉइंट पर एक बराबर से वोल्टेज होना चाहिए डीसी करंट। आप एसी में भी चेक कर सकते हैं, डीसी में भी चेक कर सकते हैं, उसके लिए मैं वीडियो बना रखा हूँ, उसे जा कर के देखिए। कैपेसिटर का नेगेटिव पॉइंट और यूवीडब्ल्यू का पॉजिटिव पॉइंट आप वो क्लैम्प मीटर के डीसी पर सेट करके आप चेक करेंगे, आप चेक कर सकते हैं उसमें कितना वोल्टेज मिल रहा है तीनों पर। अगर वोल्टेज बराबर दे रहा है तो फिर कंप्रेसर को चेक करिए, अगर वोल्टेज बराबर ही नहीं दे रहा है तो फिर, फिर समझ लीजिए कि आईपीएम ख़राब हो सकता है या फिर पीसीबी में कहीं तो फॉल्ट हो सकता है। अगर पीसीबी आप रिपेयर करना जानते हैं तो हमारी वीडियो को देखिए, आप सीख जाएंगे किस तरह से रिपेयर किया जाता है पीसीबी को। और क्योंकि पीसीबी में ना वो छोटे-छोटे जो कंपोनेंट लगे होते हैं वो बहुत ज़्यादा ख़राब नहीं होते हैं। जो मेन होता है, जो कि रिले हो गया या फिर आईपीएम हो गया, जो कि जहाँ से आउटपुट निकलता है कंप्रेसर के लिए, तो उसे आप चेक करके, आप फाइंड आउट करके आप उसे खुद ही चेंज कर सकते हैं। नहीं आप रिपेयर करना चाहते हैं तो पीसीबी मेन चीज़ होता है, एयर कंडीशनर टेक्नीशियन जो होते हैं उनके लिए मेन होता है कि वो समझ पाएँ कि पीसीबी में फ़ॉल्ट है या फिर कंप्रेसर या फिर मोटर में फ़ॉल्ट है। पीसीबी में फ़ॉल्ट होता है, सीधा उठा करके पीसीबी रिपेयर करने वालों को दे देते हैं, क्योंकि टेक्नीशियन के पास इतना टाइम नहीं होता है कि बैठ करके पीसीबी टेस्ट करें और उसका फॉल्ट फाइंड आउट करें और उसे चेंज करें कंपोनेंट को। इतना टाइम नहीं होता टेक्नीशियन के पास, इसलिए फेंकते हैं शॉप पे और रिपेयर होकर के वापस ला करके लगा देते हैं। तो इस तरह से आप चेक कर सकते हैं। अगर आउटडोर मोटर नहीं चल रहा है तो मोटर को कैसे चेक किया जाता है, मोटर का आउटपुट कैसे चेक किया जाता है, कितना कितना वोल्ट देता है, ग्राउंड से लेकर के जितने भी उसमें पॉइंट होते हैं, तीन चार पॉइंट होते हैं, उसको कैसे चेक किया जाता है। ऑलरेडी मैं वीडियो बना दे चुका हूँ, उस वीडियो को देखिए और सीखिए। तो इस तरह से फॉल्ट को आप फाइंड आउट कर सकते हैं, पीसीबी में फॉल्ट है या फिर हमारे जो आउटपुट यूनिट हमारा चलाने के लिए निकल रहा है सप्लाई, वो उसमें फॉल्ट है। तो मुझे लगता है कि छोटा सा वीडियो आपके समझ में आया होगा, आपके लिए काफ़ी यूजफुल रहा होगा। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें और लास्ट में फिर से बताना चाहूँगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर क्लिक कर लें, ताकि जितनी भी वीडियो मैं बनाऊँ आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल पाए और वीडियो को देख पाएँ सबसे पहले। तो आज के लिए बस इतना ही था, अगले वीडियो में फिर जल्दी ही मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ।